हेलो फ्रेंड्स, SAFALTA CAUR INSTITUTE के ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। दोस्तों शुरुआत करते हैं हम एक मोटिवेशनल थॉट के साथ। यही जज्बा रहा, यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा, जमी बंजर हुई तो क्या वहीं से जल भी निकलेगा। ना हो मायूस ना घबरा अंधेरे से मेरे साथी, इन्हीं रातों के दामन से सुनहरा कल भी निकलेगा। ठीक है दोस्तों, तो मुश्किलों से घबराना नहीं है, जो भी मुश्किलें आए उसका डट के सामना करना है। ठीक है, जम के पढ़ना है और सिलेक्शन लेना है दोस्तों। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं हम अपने क्वेश्चंस की। तो शुरुआत करते हैं अपने क्वेश्चंस की दोस्तों। ईवीएस का पहला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सी एक वायु प्रदूषक गैस है और जीवाश्म ईंधन के ज्वलन स्वरूप उत्पन्न होती है? ऑप्शन नंबर ए है आपका hydrogen, B nitrogen, C oxygen और डी है सल्फर डाइऑक्साइड। तो कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी एक वायु प्रदूषक गैस है और जीवाश्म ईंधन के ज्वलन स्वरूप उत्पन्न होती है, तो इसमें सल्फर डाइऑक्साइड होगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? सल्फर डाइऑक्साइड। यह एक जीवाश्म ईंधन के ज्वलन के फलस्वरूप निकलती है सल्फर डाइऑक्साइड, और यह वायु प्रदूषक गैस है। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं। फ्लाई ऐश एक प्रदूषक दहन उत्पादन है जो प्राप्त होता है जलने से। किसके जलने से आखिर में? फ्लाई ऐश एक प्रदूषक दहन उत्पाद है जो प्राप्त होता है जलने से। किसके जलने से? ऑप्शन नंबर ए कोल या फिर पत्थर के कोयलों को, ऑप्शन नंबर बी है चारकोल या लकड़ी के कोयलों को हम कहते हैं, option number C diesel oblique मिट्टी के तेल को, और ऑप्शन नंबर डी सीएनजी को। तो किसके जलाने से दोस्तों? फ्लाई ऐश यह कोल के दहन से उत्पन्न प्रदूषक है। किसके दहन से? कोल के अर्थात पत्थर के कोयले के दहन से उत्पन्न यह प्रदूषक है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। दोस्तों इसमें बहुत सूक्ष्म कण उपस्थित होते हैं जो धुएँ के साथ हवा में तैरते हैं, जो धुएँ के साथ हवा में तैरते हैं। ठीक है, इसको वायु में मिलने से रोकने के लिए जो है इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोस्टैटिक अवक्षेपक, ठीक, इलेक्ट्रोस्टैटिक अवक्षेपक या फिर ये कह लें कि अन्य कण निस्पंदन उपकरणों का प्रयोग किया जाता है। ठीक, जो इसका नाम है, इस वायु को, इस फ्लाई ऐश को प्रदूषक, ठीक है, वायु में मिलने से रोकने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? इलेक्ट्रोस्टैटिक अवक्षेपक की। ठीक, या फिर इंग्लिश में हम कहें तो इलेक्ट्रोस्टैटिक पेरिसिपेटर को, किसकी? पेरिसिपिपेटर की। ठीक है, चलिए दोस्तों, तो आपसे पूछा जाए कि फ्लाई ऐश एक प्रदूषक दहन उत्पादक है जो प्राप्त होता है किसके जलने से? कोल, या फिर ये अगर लिखा रहे पत्थर के कोयले से, तो यह भी आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक वायु प्रदूषण के जैविक सूचक का कार्य करता है? वायु प्रदूषण के जैविक सूचक का कार्य करता है। ऑप्शन नंबर ए है lichen, B fern, C money plant और डी अमरबेल। तो क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए आपका हो जाएगा इसमें लाइकेन। दोस्तों लाइकेन पेड़ों की छालों पर उगते हैं। कहाँ पे उगते हैं? ध्यान दीजिएगा, लाइकेन पेड़ों की छालों पर उगते हैं। और लाइकेन का निर्माण किससे होता है? शैवाल तथा कवक के द्वारा होता है। ध्यान दीजिएगा, लाइकेन का निर्माण किसके द्वारा होता है? शैवाल तथा कवक के द्वारा होता है, ठीक है। और नाइट्रीकरण करने वाले जीवाणु भीम की स्वतंत्र भूमि की स्वतंत्र नाइट्रोजन को नाइट्रेट में परिवर्तित कर देते हैं, ठीक। नाइट्रीकरण करने वाले जो जीवाणु होते हैं वह भूमि की स्वतंत्र नाइट्रोजन को, ठीक है, वह नाइट्रेट में परिवर्तित कर देते हैं, ठीक है। और अगर हम यह कहें कि वायु प्रदूषण का सबसे अधिक प्रभाव किस पर पड़ता है, तो यह भी आपका लाइकेन रहेगा। अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाए कि वायु प्रदूषण का सबसे अधिक प्रभाव किस पर पड़ता है, ठीक है, तो इसी क्वेश्चन में आपसे पूछ लिया जाएगा, ठीक है, तो आप क्या कहेंगे? लाइकेन। या फिर आपसे अगर ये क्वेश्चन और बना के पूछा जाए कि कौन निम्नलिखित में से कौन प्रदूषण संकेतक पौधा है, तो आपके पास ऑप्शन अगर रहे ए शैवाल, बी कवक, सी लाइकेन, डी फर्न, तो आप क्या बनाएंगे? लाइकेन बताएंगे। क्या बताएंगे? लाइकेन बताएंगे। या फिर अगर एक क्वेश्चन और आपसे घुमा के पूछे कि लाइकेन्स सबसे अच्छे सूचक हैं, ऑप्शन नंबर ए वायु प्रदूषण के, ऑप्शन नंबर बी जल प्रदूषण के, ऑप्शन नंबर सी मृदा प्रदूषण के, ऑप्शन नंबर डी ध्वनि प्रदूषण के, तो क्या बताएंगे? वायु प्रदूषण के। ठीक है दोस्तों, तो आप यह जानिए कि लाइकेन उगते कहाँ हैं? पेड़ों की छालों पर, ठीक है। लाइकेन का निर्माण होता किससे है? शैवाल तथा कवक के द्वारा होता है, ठीक है। नाइट लाइकेन है क्या? वायु प्रदूषण के सबसे अच्छे सूचक हैं, ठीक है। फिर अगर आपसे पूछे कि कौन सा पौधा प्रदूषक संकेतक पौधा है, तो आप क्या बताएंगे? लाइकेन है, ठीक है दोस्तों। मान लीजिए क्वेश्चन और आपसे पूछे कि निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषक के जैविक सूचक का प्रसिद्ध उदाहरण है, तो भी आपका क्या हो जाएगा? लाइकेन्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा? लाइकेन हो जाएगा, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंडोर वायु प्रदूषण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रदूषक क्या कह रहा है? कह रहा है इंडोर वायु प्रदूषण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रदूषक है। Option number A sulphur dioxide, option number B carbon dioxide, option number C nitrogen dioxide, option number D radon gas और ऑप्शन नंबर बी इनमें से कोई नहीं। तो अगर हम इंडोर अर्थात घरों में प्रदूषण की बात करते हैं तो सबसे अधिक जो महत्वपूर्ण सबसे प्रदूषक होगा वह क्या होगा दोस्तों? रेडॉन गैस होगा। क्या होगा? रेडॉन गैस होगा। दोस्तों इंडोर वायु प्रदूषण में सर्वाधिक महत्वपूर्ण जो गैस है रेडॉन गैस है, अर्थात क्या है? आर एन। क्या है?
R N radon gas. Radon दोस्तों एक रंगहीन, गंधहीन, रेडियो एक्टिव अक्रिय गैस है। ध्यान दीजिएगा, रेडॉन रंगहीन, गंधहीन, रेडियो एक्टिव अक्रिय गैस है, ठीक है। रेडॉन गैस रेडियम से उत्सर्जित होती है। किससे उत्सर्जित होती है? रेडियम से उत्सर्जित होती है और इससे फेफड़े का कैंसर या फिर रक्त कैंसर होने की संभावना बढ़ जाती है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। कह रहा है सिगरेट के धुएं में मुख्य प्रदूषक है। कल हमने इस क्वेश्चन को आपको बताया था दोस्तों, आज देखिए क्वेश्चन आ गया है। सिगरेट के धुएं में मुख्य प्रदूषक है। Option number A carbon monoxide व dioxin, option number B carbon monoxide व nicotine, option number C carbon monoxide व बेंजीन और ऑप्शन नंबर डी डाइऑक्सिन व बेंजीन। तो दोस्तों सिगरेट के धुएं में कार्बन मोनोऑक्साइड व बेंजीन मुख्य प्रदूषक है, ठीक। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड व बेंजीन। लेकिन दोस्तों अब एक चीज आप और जान लें कि सिगरेट का धुआं एक जटिल मिश्रण है या, ठीक है, इसके धुएं में कार्बन मोनोऑक्साइड और बेंजीन तो होता ही है, हाइड्रोजन साइनाइड क्या है, हाइड्रोजन साइनाइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड, ठीक, फॉर्मेल्डिहाइड, एक्रोलीन, ठीक। यह बहुत जटिल मिश्रण है दोस्तों सिगरेट का धुआं। तो फिर से सुन लें, carbon monoxide, hydrogen cyanide, nitrogen oxide, formaldehyde, acrolein तथा बेंजीन, ठीक है। और निकोटीन भी सिगरेट के धुएं में पाया जाता है, निकोटीन भी सिगरेट के धुएं में पाया जाता है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे दो ही ऑप्शन दिया था, एक ऑप्शन दिया था कार्बन मोनोऑक्साइड व बेंजीन, तो आपका यही क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ आप अगर कहेंगे कार्बन मोनोऑक्साइड व निकोटीन, क्या ये सही हो जाएगा? तो दोस्तों मुख्य रूप से यहाँ मुख्य प्रदूषक पूछा गया है तो कार्बन मोनोऑक्साइड व बेंजीन, ठीक है। चलिए, क्योंकि निकोटीन बहुत ही कम मात्रा में, ठीक है, पाया जाता है, हल्के मात्रा में निकोटीन भी सिगरेट के धुएं में पाया जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है प्रदूषण युक्त वायुमंडल को निम्न में से किसके द्वारा स्वच्छ किया जाता है? ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन नंबर ए है ऑक्सीजन, बी वर्षा, सी नाइट्रोजन, डी हवा। तो प्रदूषण युक्त वायुमंडल को दोस्तों किसके द्वारा स्वच्छ किया जाता है? वर्षा के द्वारा, ठीक। किसके द्वारा स्वच्छ किया जाता है? वर्षा के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों वायुमंडल में वर्षा ओस द्वारा धुआं, धूल और गैसीय अपशिष्ट पदार्थों को वायुमंडल से स्वच्छ किया जाता है, ठीक। किसके किसके द्वारा? वर्षा एवं ओस द्वारा किसको स्वच्छ किया जाता है? धुआं, धूल और गैसीय अपशिष्ट जो पदार्थ होते हैं वह वर्षा के द्वारा जो है वह जमीन पर, पृथ्वी पर आ जाते हैं, तो वायुमंडल स्वस्थ हो जाती है। लेकिन यह भी जान लें कि जिनके कण दो माइक्रॉन से कम होते हैं उनको हम स्वस्थ नहीं, उस, उनको हम स्वच्छ नहीं किया जा सकता वायुमंडल से। दो माइक्रॉन से कम जिनके भी व्यास हैं, जिन कणों के व्यास दो माइक्रॉन से कम हैं, उनको हम वायुमंडल से स्वच्छ नहीं कर सकते हैं वर्षा और उसके द्वारा भी। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक वायु प्रदूषण की रोकथाम की एक यंत्रीय विधि नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है bag filter, option number B है साइक्लोन की कलेक्टर, ऑप्शन नंबर सी है साइक्लोन सेपरेटर और ऑप्शन नंबर डी है साइक्लोन डिवाइडर। दोस्तों इसमें निम्नलिखित में से कौन एक वायु प्रदूषण की रोकथाम की यंत्रीय विधि नहीं है? तो साइक्लोन डिवाइडर क्या है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आपका साइक्लोन डिवाइडर। ठीक है दोस्तों, साइक्लोन डिवाइडर यह एक वायु प्रदूषण रोकथाम की यांत्रिक विधि नहीं है, जबकि बैग फिल्टर, बैग फिल्टर ठीक है, यह क्या है? यह 50 माइक्रोमीटर से जो कम व्यास वाले कण पदार्थ होते हैं, ठीक है, उनको साफ करने का काम करती है, वायु प्रदूषण से रोकने का काम करती है, उसे बैग फिल्टर कहते हैं। और जबकि जो 50 माइक्रोमीटर से बड़े आकार वाले कणकीय पदार्थ हैं, ठीक है, उनको हम साइक्लोन सेपरेटर या साइक्लोन कलेक्टर से रोकने का काम करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो बैग फिल्टर यह कितने 50 माइक्रोमीटर से, से कम व्यास वाले और 50 माइक्रोमीटर से अधिक व्यास वाले को हम साइक्लोन कलेक्टर या फिर साइक्लोन सेपरेटर से रोकने का काम करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो साइक्लोन डिवाइडर यह वायु प्रदूषण की रोकथाम में नहीं उपयोगी है। अगला क्वेश्चन, वाहनों में उत्सर्जित कार्बन मोनोऑक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित करने वाली उत्प्रेरक परिवर्तन की सिरेमिक डिस्क किससे स्तरित होती है? ए चांदी, बी स्वर्ण, सी तांबा और डी प्लेडियम। दोस्तों वाहनों से उत्सर्जित, ठीक है, कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, यह सब जो हानिकारक जो गैसें हैं गैर हानिप्रद यौगिक में परिवर्तित करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? इसको, इसका इस्तेमाल होता है प्लेडियम का। किसका इस्तेमाल होता है इसमें? प्लेडियम का। तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। किसका इस्तेमाल होता है दोस्तों? प्लेडियम का। ठीक है, इसको हम कहते हैं प्लेटिनम या प्लेडियम अथवा दोनों। किसका इस्तेमाल? प्लेटिनम या प्लेडियम या फिर दोनों, ठीक है, यह दोनों होता है। ठीक, तो ध्यान दीजिए, वाहनों में उत्सर्जन कार्बन मोनोऑक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित करने वाली उत्प्रेरक परिवर्तन की सिरेमिक डिस्क किससे बनी होती है? प्लेटिनम या प्लेडियम अथवा दोनों से बनी होती है। ठीक है, जिसमें उपस्थित गैसीय मिश्रण क्या होता है? सीओ से CO2, NOx से N2 और HCS से CO2 एवं जल में परिवर्तित हो जाता है। ठीक है, अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है जाड़े की ऋतु में दिल्ली में वायु प्रदूषण उच्च स्तर का रहता है। कथन था यह। कारण है कि मोटर गाड़ियों में दहन प्रक्रिया जाड़े में बढ़ जाती है, तो निम्न कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। दोस्तों आपको बताना है कि कथन और कारण, ठीक है, आपके पास दो ऑप्शन दिए गए हैं। अब आपको बताना है ऑप्शन नंबर ए, ए और आर दोनों सही हैं और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। ऑप्शन नंबर बी, ए और आर दोनों सही हैं किंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। ऑप्शन नंबर सी, ए सही है परंतु आर गलत है, और ऑप्शन नंबर डी, ए गलत है परंतु आर सही है। क्या कहेंगे दोस्तों? कह रहा है कि जाड़े की ऋतु में दिल्ली में वायु प्रदूषण उच्च स्तर का रहता है। यह बिल्कुल सही है क्योंकि आप न्यूज़ पे, न्यूज़ चैनलों पे आप सुनते होंगे कि सांस लेने में समस्या होने लगती है, तो अर्थात दिल्ली में वायु प्रदूषण जो है जाड़े के मौसम में बढ़ जाता है। इसके बाद दिया गया मोटर गाड़ियों में दहन प्रक्रिया जाड़े में बढ़ जाती है, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, ठीक है। जितना, जितनी गाड़ियां हमेशा चलती हैं उतनी ही चलती, उतनी ही चलेंगी, ठीक है। तो आपका ए सही हो जाएगा परंतु आर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी सही है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कारण ऑब्लिक कारक बेंजीन प्रदूषण उत्पन्न करते हैं? ऑप्शन नंबर ए स्वचालित वाहन द्वारा निष्कासित पदार्थ, ऑप्शन नंबर दूसरा है तंबाकू का धुआं, तीसरा है लकड़ी का जलना, चौथा है रोगन किए गए लकड़ी के फर्नीचर का उपयोग, और पांचवा है पॉलीयूरेथेन से निर्मित उत्पादों का उपयोग। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। तो क्या दोस्तों इसमें कह रहा है केवल पहला, दूसरा और तीसरा सही है। ऑप्शन नंबर बी कह रहा है केवल दूसरा और चौथा सही है। ऑप्शन नंबर सी कह रहा है केवल पहला, तीसरा और चौथा सही है। और ऑप्शन नंबर डी कह रहा है पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा सारे का सारा सही है। तो क्या कहते हैं दोस्तों? दोस्तों बेंजीन का रासायनिक सूत्र आप पहले जान लें कि क्या होता है। बेंजीन का जो रासायनिक सूत्र होता है वह होता है सी सिक्स एच सिक्स। यह एक कैसा यौगिक है? कार्बनिक यौगिक है, यह भी जान लें। बेंजीन का रासायनिक सूत्र होता है सी सिक्स एच सिक्स और यह कार्बनिक यौगिक है, यह भी आप जान लें, ठीक है। तो दोस्तों स्वचालित वाहन अर्थात ऑटोमोबाइल द्वारा निष्कासित निष्कासित पदार्थ, उससे भी, ठीक है, बेंजीन प्रदूषण उत्पन्न होता है। तंबाकू का धुआं उससे भी होता है, लकड़ी का जलना उससे भी, रोगन किए गए लकड़ी के फर्नीचर का उपयोग उससे भी होता है, और पॉलीयूरेथीन से निर्मित उत्पादों का उपयोग करने पे भी होता है। तो आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, अर्थात पांचवा सही हो जाएगा आपका, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें दोस्तों, ठीक, चैनल को हमारे। कल फिर हम प्रश्नों के साथ उपस्थित होंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।